Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम A-Line palazzo pant बनाएंगे। तो इसके लिए हमने दो मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक को हमने डबल फोल्ड करके रखा है। यहाँ पे ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। ये इस फैब्रिक की लंबाई है दो मीटर फैब्रिक की और ये इसकी चौड़ाई है। तो लंबाई में हमने इसको डबल में रखा है। अभी हम इसको चौड़ाई में फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो फैब्रिक को हमें पूरा ही फोल्ड करना है। तो इस तरह से हमें फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखना है। ये देखिए यहाँ पर ये फोर लेयर्स है, ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है। और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो सेवनटीन इंच की है और इस फैब्रिक की जो लेंथ है वो thirty nine point five inch की है। अब यहाँ पर हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और थ्री इंच तक का फैब्रिक हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है इस तरह से। तो पूरे फैब्रिक को हम थ्री इंच तक का फोल्ड कर लेंगे। अच्छे से फोल्ड करके इसको रखना है और यहाँ पर हम पिंस लगा लेंगे तो मार्किंग करते टाइम पे ये हिलेगा नहीं। अब यहाँ से हम दो इंच पे मार्क करेंगे बेल्ट के लिए और इस लाइन को स्ट्रेट ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हमें लेंथ लेनी है तो पैंट की रेडी लेंथ है थर्टी सिक्स इंच। उसके बाद हम यहाँ पे एक से डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे फोल्डिंग के लिए। तो यहाँ पर मैं डेढ़ इंच ले रही हूँ तो थर्टी सेवन पॉइंट फाइव इंच की लेंथ ले रही हूँ। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें कमर का मेजरमेंट डालना है। तो कमर के लिए हमें हिप का मेजरमेंट लेना है। तो जितना हिप साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add करना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch, plus two inch margin add करेंगे तो वो आ जाता है इलेवन इंच। तो यहाँ पर हम कमर लेंगे इलेवन इंच की। अभी यहाँ से हम आसन के लिए निशान लगाएंगे। तो आसन के लिए हिप का fourth part plus three inch margin लेना है। तो हिप है थर्टी सिक्स इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो वो आ जाता है nine inch, plus three inch margin लेंगे तो वो आ जाता है ट्वेल्व इंच। तो यहाँ पर हम आसन लेंगे ट्वेल्व इंच। तो सभी साइज़ के लिए फार्मूला सेम ही रहेगा और स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। यहाँ पर ऊपर भी हम स्ट्रेट लाइन ड्रा करेंगे। अभी यहाँ से हमें ढाई इंच पे मार्क करना है आसन की गोलाई का शेप देने के लिए। तो हेवी साइज़ के लिए आपको थ्री इंच लेना है, मीडियम साइज़ के लिए ढाई इंच ले लेना है और यहाँ से हम तिरछा एक इंच लेंगे और यहाँ पर आसन की गोलाई का शेप दे देंगे। उसके बाद हम इसको यहाँ पर तिरछा जोड़ेंगे नीचे तक।
अभी यहाँ पर भी हम निशान लगा लेंगे और ये जो पिंस हमने लगाए हैं उनको हम हटा देंगे और जो फैब्रिक हमने अंदर की तरफ फोल्ड किया था उसको बाहर करेंगे इस तरह से। और अभी हम इसको यहाँ पर तिरछा जोड़ेंगे। तो ये हमारा ए लाइन शेप में प्लाजो बनेगा। यहाँ से हम वन इंच पे मार्क करेंगे और गोलाई का शेप देंगे। दूसरे साइड में भी वन इंच पे मार्क करेंगे और गोलाई का शेप देंगे। तो अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरे फैब्रिक की जो विड्थ थी वो थर्टी फोर इंच की ही थी। इसके बाद भी इसका घेरा बहुत ही अच्छा आया है। अगर आपके फैब्रिक की विड्थ फोर्टी फोर इंच या फोर्टी टू इंच की है तो आपका प्लाजो बहुत ही घेरदार बनेगा इस मेथड से। तो इस तरह से कटिंग हो गई है। तो ये हमारे चार पीस है। तो इसमें से दो पीस को उठा के हमें इस तरफ रखना है। तो यहाँ पर दोनों पार्ट्स की जो सीधी साइड है वो हमें अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद हमें आसन में सबसे पहले सिलाई लगानी है दोनों साइड में। तो हमने दोनों साइड के आसन को स्टिच कर लिया है। अभी हम इसको ओपन करके रखेंगे। तो इसको सीधा रखना है और इसके ऊपर हमें दूसरा वाला पार्ट उल्टा रखना है। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद हमें दोनों साइड के आसन को मिलाना है और सेंटर में सिलाई लगा देनी है। तो हमने सेंटर में सिलाई लगा दी है। अभी हमें साइड्स में सिलाई लगानी है। तो इस तरह से दोनों साइड में हम सिलाई लगा देंगे और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे दोनों साइड के। तो हमने दोनों साइड में सिलाई लगा दी है और बॉटम को भी डबल फोल्ड कर दिया है। अभी हम इसका बेल्ट रेडी करेंगे।
तो बेल्ट के लिए जो हमने दो इंच का छोड़ा था उसी को हमें फोल्ड करना है। तो एक हाफ इंच का फोल्ड करेंगे, उसके बाद एक और फोल्ड कर लेंगे और पूरे राउंड में स्टिच करेंगे और थोड़ा सा ओपन रखेंगे इलास्टिक डालने के लिए। तो हमने बेल्ट को फोल्ड कर लिया है, यहाँ पे थोड़ा सा ओपन रखा है। अभी हमने ये इलास्टिक लिया है और इलास्टिक की जो लेंथ है वो हमने ट्वेंटी सेवन इंच की ली है। यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे और पिन से हम इलास्टिक को अंदर डालेंगे। तो एक साइड से डाल के दूसरी साइड से हमें इलास्टिक को बाहर निकालना है और उसके बाद हमें इलास्टिक को स्टिच करना है। तो हमने इलास्टिक को स्टिच कर लिया है। अब इलास्टिक को हम इस तरह से अंदर कर लेंगे और जो हमने ओपन रखा था उसे हमें स्टिच करना है। तो हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी इसको खींचते हुए हम पूरे राउंड में स्टिच करेंगे जिससे कि इलास्टिक पलटेगा नहीं।